पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि जब गौड़ पर अधिकार करने के बाद हुमायूं को समाचार मिला कि मिर्जा हिंदाल ने बगावत कर दी है तथा कुछ मुगल बेग मिर्जा हिंदाल की तरफ हो गए हैं तो हुमायूं गौड़ से आगरा के लिए रवाना हुआ तथा गंगा जी के किनारे चलता हुआ मुंगेर होकर हाजीपुर पटना पहुंच गया। जब शेर खां को ज्ञात हुआ कि हुमायूं वापस जा रहा है तो वह जंगलों से निकल आया। उसने अपनी सेनाओं को रोहतास दुर्ग में एकत्रित होने के आदेश दिए। शेर खां हुमायूं को जीवित ही आगरा तक नहीं पहुंचने देना चाहता था, इसलिए जब शेर खां के पास पर्याप्त सेनाएं रोहतास पहुंच गईं तो शेर खां इन सेनाओं को लेकर हाजीपुर पटना के लिए रवाना हुआ। जब हुमायूं को समाचार मिला कि शेर खां भारी सेना लेकर आ रहा है तो हुमायूं ने जौनपुर से बाबा बेग, Chunar से मीरक बेग और अवध से मुगल बेग की सेनाएं बुलवा लीं। शेर खां ने हुमायूं को एक बार फिर प्रस्ताव भिजवाया कि यदि बादशाह मुझे Bengal का राज्य प्रदान कर दें तो मैं बादशाह के नाम का खुतबा पढ़वाऊंगा, उनके नाम के ही सिक्के ढलवाऊंगा और बादशाह का स्वामी भक्त बनकर रहूंगा। इसके बाद शेर खां ने उस नदी के दूसरे तट पर शिविर लगा दिया जिस नदी के एक तरफ हुमायूं का शिविर लगा हुआ था। तारीख़ शेरशाही में लिखा है कि इस प्रस्ताव के जवाब में हुमायूं ने लिखा कि मैं तुम्हें Bengal का राज्य देने को तैयार हूँ, किंतु इस समय तुमने मेरे राज्य की सीमाओं का अतिक्रमण करके तथा मेरे सामने अपनी सेनाएं खड़ी करके बहुत अनुचित कार्य किया है। तुम्हें मेरा उचित सम्मान करते हुए वापस लौट जाना चाहिए। मैं दो तीन पड़ाव तक तुम्हारा पीछा करूंगा, किंतु उसके बाद वापस लौट आऊंगा। यह मैं इसलिए करूंगा कि सारे सैनिक मेरी उत्तम सैनिक शक्ति से परिचित हो जाएं। मखजने अफगाना के अनुसार भी हुमायूं केवल दिखावे के लिए शेर खां का पीछा करना चाहता था ताकि हुमायूं का सम्मान बना रहे। हुमायूं ने शेख फरीद शकरगंज के वंशज शेख खलील को अपना पत्र देकर शेर खां के पास भेजा तथा उसके साथ बहुत सारे मुगल अधिकारी भी भिजवाए। इन लोगों ने शेर खां को बादशाह हुमायूं का प्रस्ताव दे दिया।
शेख खलील ने भी बादशाह हुमायूं का वह गुप्त प्रस्ताव शेर खां को दे दिया, जिसमें हुमायूं ने दिखावे के लिए शेर खां का पीछा करने की बात कही थी। शेर खां ने उस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। विद्या भास्कर ने अपनी पुस्तक shershah suri में लिखा है कि जब सारे मुगल अधिकारी शेर खां से बात करके उसके दरबार से चले गए तो शेर खां ने हुमायूं के दूत शेख खलील को गुप्त रूप से पुनः अपने पास बुलवाया तथा उससे कहा कि समस्त अफगान अमीर आपके पूर्वज शेख फरीद शकरगंज में विश्वास रखते आए हैं। उसी संबंध से मैं आपसे पूछता हूँ कि मुझे हुमायूं से लड़ना चाहिए या लौट जाना चाहिए। शेख खलील ने कहा कि इस समय हालाँकि मैं बादशाह हुमायूं का दूत हूँ, किंतु तुमने मुझे अपना जानकर मुझसे यह सवाल किया है तो मैं तुम्हें यह सलाह देता हूँ कि तुम्हें हुमायूं से युद्ध करना चाहिए, क्योंकि इस समय हुमायूं की सेना बिखरी हुई है तथा उसके पास घोड़ों और पशुओं का अभाव है। तुम्हें इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि ऐसा स्वर्णिम अवसर तुम्हें जीवन में फिर कभी नहीं मिलेगा। इस गुप्त वार्तालाप के बाद शेख खलील तो हुमायूं के शिविर में लौट गया और शेर खां संधि की शर्तों को मानने का दिखावा करके अपना शिविर नदी से कई कोस पीछे ले गया। अब हुमायूं ने अपनी सेनाओं को पुल की सहायता से नदी पार करने के आदेश दिए और वह यह दिखावा करते हुए नदी के दूसरी तरफ़ उतर गया कि वह शेर खां के विरुद्ध कार्यवाही करने जा रहा है। हुमायूं तो शेर खां से हुई संधि को अपनी जीत समझ रहा था और एक विजेता की तरह अपने शत्रु का पीछा करने का दिखावा कर रहा था, किंतु वास्तविकता यह थी कि यह हुमायूं की जीत नहीं थी, अपितु मौत का ऐसा भयानक जाल था जो शेर खां ने हुमायूं के लिए बिछाया था। अगले दिन शेर खां को और पीछे हटना था, किंतु शेर खां अपनी सेना की पंक्तियाँ सजाकर हुमायूं की तरफ़ बढ़ने लगा। शेर खां की इस कार्यवाही से हुमायूं हक्का बक्का रह गया और युद्ध की तैयारी करने लगा। किंतु शेर खां कुछ कोस आगे बढ़ने के बाद अपनी सेनाओं को वापस पीछे की तरफ़ ले गया, जहाँ उसका शिविर लगा हुआ था। शेर खां के पीछे हट जाने से हुमायूं को संतोष हो गया और उसे लगा कि शेर खां भी अपनी सेना को दिखाने के लिए इस तरह की कार्यवाही कर रहा है। अगले दिन शेर खां ने फिर यही कार्यवाही की। वह दिन निकलते ही अपनी सेना की पंक्तियाँ सजाकर हुमायूं की तरफ़ कुछ कोस आगे बढ़ा और कुछ देर बाद फिर से अपनी सेना को पीछे लौटाकर अपने शिविर में ले गया।
उसी दिन आधी रात के समय शेर खां ने अपने सेनापतियों एवं मंत्रियों की एक बैठक बुलाई तथा उन्हें एक जोशीला भाषण दिया कि अब वह समय आ गया है जब अफगान मुगलों को एक भीषण टक्कर देकर हमेशा के लिए समाप्त कर सकते हैं और अपने खोए हुए राज्य एवं जागीरें प्राप्त कर सकते हैं। अफगानों ने पानीपत के मैदान में आपसी फूट के कारण अपनी सल्तनत खोई थी, किंतु अब आपसी एकता के बल पर हमें अपनी सल्तनत वापस प्राप्त करनी है। आप लोग मेरा साथ दीजिए, नहीं तो हमेशा के लिए मिट जाइए। अफगान सेनापतियों ने शेर खां को वचन दिया कि वे मरते दम तक अफगानियों की स्वतंत्रता के लिए लड़ेंगे और हुमायूं को मारकर फिर से अपना मुल्क कायम करेंगे। शेर खां को हमारी स्वामी भक्ति और कर्तव्य परायणता पर संदेह नहीं करना चाहिए। आप ही हमारे सुल्तान हैं, हम आपके लिए अपने प्राण भी देंगे, किंतु युद्ध का मैदान नहीं छोड़ेंगे। शेर खां यही चाहता था, इसलिए उसने बहुत सोच समझकर सारी योजना बनाई थी। वह अपने जीवन का सबसे बड़ा दांव लगाने की तैयारी कर चुका था। उसने अफगान अमीरों एवं सेनापतियों से कहा कि हमें आज रात ही अपनी योजना को अमल में लाना होगा और इसी समय अपनी सेना को पंक्तिबद्ध करके एक पहर रात रहते कूच करना होगा। शेर खां की योजना के अनुसार इस बार उसकी सेनाएँ न तो हुमायूं की तरफ़ गईं, न हुमायूं से उल्टी दिशा में गईं, अपितु नदी के समानांतर रहते हुए ढाई कोस तक आगे बढ़ीं। शेर खां हुमायूं के सेनापतियों को पहले ही सूचित कर चुका था कि वह महरता के देश पर आक्रमण करने जा रहा है। हुमायूं के गुप्तचरों ने दिन निकलते ही हुमायूं को सूचित किया कि शेर खां की सेनाएँ महरता के देश की तरफ़ चली गई हैं। यह समाचार सुनकर हुमायूं ने चैन की सांस ली। इस समय हुमायूं की स्थिति उस चिड़िया की तरह थी जो मौत के जाल में फंस चुकी थी और उसे खतरे का आभास तक नहीं था। अगली कड़ी में देखिए, शेर खां ने हुमायूं के हरम की औरतें पकड़ ली। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।